हेलो फ्रेंड, मैं Smriti आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel study with Smriti में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो आज की क्लास मेरी आधारित है हिंदी भाषा और साहित्य पर, और मैंने प्रश्न लिया है भारत में भाषा परिवार तथा उसका वर्गीकरण। तो ये आपके सिलेबस में है, आप इसको देख लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, कैसे इसका उत्तर लिखना है। तो भारत में भाषाओं की बहुलता है, ये तो आप जानते हैं अच्छी तरह से कि भारत में विभिन्न प्रकार की भाषाएं बोली जाती हैं। इनमें अनेक भाषाओं में समानता है, सह अस्तित्व है, तो कुछ भाषाओं में असमानता भी। सामान्यतः एक गुण धर्म वाली भाषाएं किसी एक भाषा परिवार के अंतर्गत आती है, या यूं कहें कि समान प्रकृति वाली भाषाएं मिलकर एक भाषा परिवार का निर्माण करती हैं। समान प्रकृति वाली भाषाएं मिलकर एक भाषा परिवार का निर्माण करती है, या एक भाषा परिवार के अंतर्गत समान गुण धर्म वाली भाषाएं आती है। एक भाषा परिवार के अंदर वैसी भाषाएं आती है जिसके गुण और धर्म समान हो या समान प्रकृति वाले हो, तो ऐसे भा, भाषाओं के समूहों को क्या कहते हैं, भाषा परिवार कहते हैं। तो ये भारत में पाए जाने वाले भाषा परिवार मुख्यतः पांच प्रकार के हैं। ऐसे मैंने इसे पहले चार प्रकार के लिखा था, लेकिन कट करके मैंने जब इसका डीप अध्ययन किया तो मुझे ऐसा लगा कि नहीं, मुख्यतः पांच प्रकार की हैं, और मैंने इसे फिर एक और ऐड किया इसमें। तो चलिए देखते हैं कौन कौन सी है। तो अलग अलग किताबों में अलग अलग दी हुई है, कहीं चार भाषा परिवार दिया है, कहीं पांच भाषा परिवार दिया है। इसी प्रकार इसमें जो मैंने जो आंसर तैयार किया है इसमें मुख्यतः पांच भाषा परिवारों का वर्णन किया है। तो चलिए देखते हैं। पहला है भारोपीय भाषा परिवार, दूसरा है द्रविड़ भाषा परिवार, तीसरा है ऑस्ट्रिक भाषा परिवार, चौथा है तीनी चीनी तिब्बती भाषा परिवार और पांचवा है अंडमानी भाषा परिवार। तो चलिए देखते हैं कि पहला जो भारत यूरोपीय भाषा परिवार या हिंद आर्य भाषा परिवार भी इसका नाम है, तो उस उसके बारे में डिटेल जानते हैं। तो यह समूह भाषाओं का सबसे बड़ा परिवार है। ये जो समूह भाषाएं हैं, जो भाषा परिवार है, उसमें यह सबसे बड़ा भाषा परिवार है और सबसे महत्वपूर्ण भी है, क्योंकि अंग्रेजी, रूसी, प्राचीन फारसी, हिंदी, पंजाबी, जर्मन, ये तमाम भाषाएं इसी समूह से संबद्ध रखती है। इसलिए इसे भारोपीय भाषा परिवार भी कहते हैं। इसीलिए इसको भारोपीय भाषा परिवार भी कहते हैं। भारत की दो तिहाई आबादी, मतलब दो तिहाई से अधिक आबादी हिंद आर्य भाषा परिवार की कोई ना कोई भाषा विभिन्न स्तरों पर प्रयोग करती है। भारत की दो तिहाई से अधिक आबादी जो है वो भारोपीय भाषा का विभिन्न स्तरों पर प्रयोग करती है। अब देखिए इसके क्षेत्र के बारे में हम लोग जानते हैं। भारत में आदिवासियों के द्वारा भारोपीय भाषा परिवार की भाषाएं हिंदी भाषी प्रदेश में विशेष रूप से बोली जाती है। तो जो हिंदी भाषी प्रदेश है वहां पर अधिकतर आदिवासियों के द्वारा भारोपीय भाषा परिवार का प्रयोग किया जाता है।
हिंदी भाषा भाषी क्षेत्रों के अतिरिक्त अन्य भारोपीय भाषाओं के क्षेत्र जो हैं, वो है गुजरात, महाराष्ट्र और राजस्थान। इन सभी जगह पर भी कुछ ऐसे जो ऐसे जनसंख्या है जो भारोपीय भाषा परिवार से संबंध रखती है। यहाँ पर पाए जाने वाले आदिवासी भी भारोपीय परिवार की ही भाषाएँ बोलते हैं। आदिवासी भाषाओं में भारोपीय भाषा परिवार के सबसे अधिक व्यवहृत भाषा जो है वो भीली है, जो मुख्य रूप से भीलों और उसके उपवर्गों के द्वारा तो व्यवहार में लाई जाती है। भारोपीय भाषाओं को व्यवहृत करने वाले अधिकतर आदिवासी कोल समूह के हैं। तो जो भारोपीय भाषा परिवार की जो भाषाएँ जो राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र में जो आदिवासियों के द्वारा बोला जाता है तो वैसे आदिवासियों में, भाषाओं में भारोपीय परिवार की सबसे अधिक व्यवहृत जो भाषा है वो भीली है और मुख्य रूप से भीलों और उसके उपवर्गों के द्वारा इसको व्यवहार में लाया जाता है। और भारोपीय भाषाओं को सबसे ज़्यादा व्यवहार में लाने वाले जो आदिवासी समूह है वो है कोल। तो भारोपीय भाषा परिवार के कुछ विशेषताएँ जो हैं वो निम्नलिखित हैं। तो पहला है, यह विश्व के बड़े भागों में बोली जाती है। पूरे विश्व के सबसे बड़े भागों में बोली जाने वाली जो भाषा है वो भारोपीय भाषा है। अन्य परिवारों की तुलना में इसमें भाषाओं और बोलियों की संख्या बहुत है। जो अन्य भारोपीय परिवार को आप अन्य परिवारों की तुलना में अगर देखें तो इसमें भाषाओं की और बोलियों की संख्या बहुत ज़्यादा है भारोपीय भाषा में। तो चलिए साहित्य रचना के क्षेत्र में भी इस परिवार की भाषाएँ अग्रणी हैं। साहित्य रचना के क्षेत्र में ये तीसरा नंबर पॉइंट है। और इस परिवार की भाषाओं तथा बोलियों का विश्लेषण विश्व में सर्वाधिक हुआ है। भाषा विज्ञान के विकास में इस परिवार के विद्वानों जैसे पाणिनि, भर्तृहरि, ससुर, ब्लूमफील्ड आदि ने सर्वाधिक कार्य किया है। इन लोगों का इस बहुत ज़्यादा योगदान है भाषा विज्ञान के क्षेत्र में और भाषा के को ऊंचाई पर ले जाने, भारोपीय भाषा को ऊंचाई तक ले जाने में इनका इनका योगदान उल्लेखनीय है। अब देखते हैं द्रविड़ भाषा परिवार। द्रविड़ भाषा परिवार के बारे में हम लोग जानेंगे। तो द्रविड़ भाषा परिवार दक्षिण भारत की कई संबंधित भाषाओं का समूह है। तो दक्षिण भारत की कई भाषाओं का से संबंधित संबंध ये रखती है, कई भाषाओं का ये समूह है। और यह भाषा परिवार भारत का दूसरा बड़ा भाषाई परिवार है। इसमें मुख्यतः तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम आती है। उत्तर भारत की कुछ कबायली भाषाएँ भी आती हैं। उत्तर भारत में कुछ आदिवासी या कबायली भाषाएँ जो हैं, वो भी इसमें आती है। इसमें तमिल सबसे पुरानी है। तमिल जो भाषा है, वो द्रविड़ भाषा समूह की सबसे पुरानी भाषा है और उसे शास्त्रीय भाषा माना जाता है। इन भाषाओं की लिपि ब्राह्मी लिपि से ही उत्पन्न हुई है। इसकी जो लिपि है, वो ब्राह्मी लिपि से ही उत्पन्न हुई है।
इस भाषा परिवार की भाषाएँ मुख्य रूप से नर्मदा एवं गोदावरी नदियों के दक्षिणी भाग से लेकर कन्याकुमारी तक बोली जाती है। तो इसके क्षेत्र के बारे में हम लोग जानेंगे कि दक्षिण भारतीय भाषाओं का क्षेत्र भाषा परिवार का जो क्षेत्र है वो कहाँ से कहाँ तक विस्तृत है। तो इसका विस्तार नर्मदा एवं गोदावरी नदियों के दक्षिण भाग से लेकर कन्याकुमारी तक बोली जाती है। इस प्रकार इस प्रकार की भाषाएँ उत्तरी श्रीलंका, पाकिस्तान एवं अफ़गानिस्तान के सीमांत भूभाग तथा भारत के मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, उड़ीसा के कुछ भागों में बोली जाती हैं। अब देखते हैं भारत की जन भारत की जनसंख्या में द्रविड़ भाषाओं के बोलने का जो प्रतिशत है वो बाईस दशमलव पाँच तीन है। आपको सही से दिख रहा है ना? हाँ। तो भारत की जनसंख्या में द्रविड़ भाषाओं की बोलने का प्रतिशत जो है वो बाईस दशमलव पाँच तीन है। द्रविड़ परिवार में मातृभाषाओं की संख्या एक सौ तिरपन है, जिसमें सत्रह भाषाएँ प्रमुख हैं। अब देखिए आप लोग को बताते हैं ऑस्ट्रिक भाषा परिवार के बारे में। तो इसके कई नाम हैं, जैसे इसको ऑस्ट्रो एशियाई भाषाएँ, ऑस्ट्रिक भाषा या आग्नेय भाषाएँ दक्ष कहा जाता है और इसके ऑस्ट्रो, इसको ऑस्ट्रो एशियाई भाषाएँ, ऑस्ट्रिक भाषाएँ, अग्नेय भाषा कहा जाता है। अब ऑस्ट्रो एशियाई भाषाएँ, ऑस्ट्रिक भाषाएँ, आग्नेय भाषाएँ दक्षिण पुष्प, दक्षिण पूर्वी एशिया में विस्तृत एक भाषा परिवार है। इसका जो विस्तार है वो दक्षिण पूर्वी एशिया में है। ये भाषा भारत और बांग्लादेश में जहां तहां और चीन की कुछ दक्षिण सीमावर्ती क्षेत्रों में भी बोली जाती है। ऑस्ट्रिक भाषा परिवार की भाषाएँ जो हैं वो भारत और बांग्लादेश में जहां तहां बोली जाती हैं और चीन के कुछ दक्षिण सीमावर्ती क्षेत्रों में भी बोली जाती हैं। कुछ भाषाएँ अल्पसंख्यक समुदायों के द्वारा भी बोली जाती हैं। यह प्राचीन भाषा परिवार मुख्य रूप से भारत में झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल की ज्यादातर हिस्सों में बोली जाती है। तो कहाँ कहाँ बोली जाती है भारत में? तो झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल की ज्यादातर हिस्सों में बोली जाती है। संख्या की दृष्टि से इस परिवार की सबसे बड़ी भाषा जो है वो संथाली है। अगर संख्या की दृष्टि से देखें तो इसमें इसकी सबसे बड़ी जो भाषा है वो संथाली है। इस प्रकार की अन्य प्रमुख भाषाओं में हो मुंडारी, खड़िया, भावर, झावरा इत्यादि भाषाएँ हैं। चीनी तिब्बती भाषा परिवार, अब ये चौथा भाषा परिवार है वो चीनी तिब्बती भाषा परिवार है। तो इसके बारे में आपको बताते हैं। तो इस परिवार की ज्यादातर भाषाएँ भारत के सात उत्तर पूर्वी राज्यों, जिन्हें सात बहनें, सेवन सिस्टर्स जिसको कहते हैं, जिन्हें सात बहनें भी कहते हैं, ये में यह बोली जाती हैं। तो ये चीनी तिब्बती भाषा परिवार जो है वो सेवन सिस्टर्स जो सात बहनें जो उत्तर पूर्वी राज्यों को जो जहाँ पे बोली जाती हैं, तो इस प्रकार की भाषा का ही प्रयोग फिर से मैं बात बताती हूँ। चीनी तिब्बती भाषा परिवार, इस प्रकार की ज़्यादातर भाषाएँ भारत के सात उत्तर पूर्वी राज्यों, जिन्हें सात बहनें भी कहते हैं, में बोली जाती हैं। तो जो भारत के जो का जो उत्तर पूर्वी क्षेत्र है जहाँ सेवन सिस्टर्स स्टेट्स हैं तो वहाँ पर ये भाषाएँ, जो चीनी तिब्बती भाषाएँ हैं, वो बोली जाती हैं। इन राज्यों में अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम, त्रिपुरा और असम का कुछ हिस्सा शामिल है। इस परिवार पर चीनी और आर्य परिवार की भाषाओं का मिश्रित प्रभाव पाया जाता है। चीनी भाषा और आर्य परिवार की भाषाओं का मिश्रण है ये भाषा। सबसे छोटा भाषाई परिवार होने के बावजूद इस परिवार के सदस्य भाषाओं की संख्या सबसे अधिक है। इस परिवार की मुख्य भाषाओं में नाग, मिजो, महार, मणिपुरी, तांगखुल आदि दफला तथा आमो इत्यादि भाषाएँ बोली जाती हैं। फिर से बताते हैं, इस परिवार की मुख्य भाषाओं में नाग, मिजो, महार, मणिपुरी, तांगखुल, खासी, दफला तथा आमो इत्यादि भाषाएँ बोली शामिल हैं। और आप चीनी तिब्बती भाषा परिवार के बारे में जानें कि ये उत्तर पूर्वी भारत के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में जिन्हें सेवन सिस्टर के नाम से जाना जाता है, उन क्षेत्रों में बोली जाती है। और इसके अंतर्गत अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम, त्रिपुरा और असम का कुछ हिस्सा शामिल है। और इस परिवार पर जो चीनी चीनी और आर्य परिवार की भाषाओं का मिश्रित प्रभाव पाया जाता है। सबसे छोटा भाषाई परिवार होने के बाद भी ये परिवार के सदस्यों की भाषाओं की संख्या सबसे अधिक है। इसमें जो भाषाएँ हैं, वो सब सब मतलब इसमें सर्वाधिक संख्या है इसमें। इस परिवार की मुख्य भाषाओं में नाग, मिजो, महार, मणिपुरी, तांगखुल, खासी, दफला तथा आमो इत्यादि भाषाएँ शामिल हैं। अब आगे हम लोग देखते हैं अंडमानी भाषा परिवार, इसकी संख्या पाँच है। अंडमानी भाषा परिवार जनसंख्या की दृष्टि से यह भारत का सबसे छोटा भाषाई परिवार है। जनसंख्या की दृष्टि से देखें तो यह भारत का सबसे छोटा भाषाई परिवार है। इसकी खोज अभी कुछ ही समय पूर्व मशहूर भाषा विज्ञानी प्रोफेसर अविता अन्नी ने की। इसकी खोज अभी हाल के वर्षों में हुई है और इसका इसका खोज का श्रेय जो जाता है वो प्रोफेसर अविता अन्नी को जाता है। ये मशहूर भाषा वैज्ञानिक थे, विज्ञानी थे। इसके अंतर्गत अंडमान निकोबार द्वीप समूह की भाषा आदि है, जिसमें प्रमुख है अंडमानी, ग्रेट अंडमानी, ओंगे, जारवा इत्यादि। अंडमानी, ग्रेट अंडमानी और ओंगे, जारवा इत्यादि प्रमुख भाषा इसके अंतर्गत आती है। तो इस प्रकार आपने भारतीय भाषा परिवार समूह के, के बारे में आप लोग आप लोगों ने जाना। एक बार फिर से मैं आपको रिवाइज करा देती हूँ जिससे कि आपको आसानी से याद हो जाएगा।
और एक ही बार में देखने में आपका ये भारत में भाषा परिवार और उसका वर्गीकरण, ये चैप्टर आपका समाप्त हो जाएगा। तो भारत में भाषाओं की बहुलता है और इसको भारत की भाषाओं को चार भाषा परिवार में विभाजित किया गया है। पहला है भारोपीय भाषा परिवार, दूसरा है द्रविड़ भाषा परिवार, तीसरा है ऑस्ट्रिक भाषा परिवार, चौथा है चीनी तिब्बती भाषा परिवार और पांचवा है अंडमानी भाषा परिवार। तो जो भारतीय यूरोपीय भाषा परिवार है उसके बारे में आपको बताते हैं कि यह समूह भाषाओं के सबसे बड़ा परिवार है और सबसे महत्वपूर्ण भी है क्योंकि इसमें बहुत सारी भाषाएँ हैं। इसमें दो तिहाई, भारत की जो दो तिहाई आबादी से अधिक जो की जो आबादी है वो हिंदी आर्य भाषा परिवार को की, की मतलब इस भाषा को बोलती है और विभिन्न आदिवासी समूहों के द्वारा भी इस भाषा को बोला जाता है। और इसकी प्रमुख विशेषताएँ हैं कि विश्व के सबसे बड़े, विश्व के बड़े भागों में बोला जाता है और इनमें साहित्य की रचना सर्वाधिक हुई है इस भाषा में। और इसमें अन्य भाषाओं की तुलना में अत्यधिक भाषा और बोलियाँ भी इसमें विद्यमान है। इस परिवार की भाषाओं तथा बोलियों का विश्लेषण विश्व में सर्वाधिक हुआ है और इसमें इस भाषा विज्ञान के विकास में इस परिवार के विद्वानों जैसे पाणिनि, भर्तृहरि, ससुर, ब्लूमफील्ड आदि ने सर्वाधिक कार्य किया है। इन लोगों का कार्य जो है ये उल्लेखनीय है। और दक्षिण भारतीय भाषा परिवार के बारे में भी बताया आपको कि ये भारत का दूसरा भाषा मतलब दूसरा बड़ा भाषा परिवार है। इसकी इसके अंतर्गत मुख्यतः तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम भाषा आती है। और इस भाषा परिवार की भाषाएँ मुख्य रूप से नर्मदा एवं गोदावरी नदियों के दक्षिण भाग से लेकर कन्याकुमारी तक इस भाषा को बोला जाता है। और भारत की जनसंख्या में द्रविड़ भाषाओं को बोलने का प्रतिशत जो है वो बाईस दशमलव पाँच तीन प्रतिशत है। और मातृभाषाओं की संख्या जो है वो एक सौ तिरपन है और इसमें सत्रह प्रमुख भाषाएँ हैं। अब ऑस्ट्रिक भाषा परिवार के बारे में मैंने आपको बताया कि इसका जो क्षेत्र है ये भारत और बांग्लादेश में जहाँ तहाँ और चीन के दक्षिण, दक्षिणी सीमावर्ती क्षेत्र में ये भाषा बोली जाती है ऑस्ट्रिक भाषा समूह। और भारत के, भारत में इस भाषा परिवार की क्या मुख्यतः जो क्षेत्र है वो झारखंड, दक्षिण छत्तीसगढ़, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल के ज्यादातर हिस्सों में बोली जाती है। और जो संथाली भाषा है जो है इस परिवार की सबसे बड़ी भाषा है। और अन्य भाषाओं में है इसमें शामिल है हो, मुंडारी, खड़िया, झावरा इत्यादि, ये अन्य भाषाएँ हैं ऑस्ट्रिक भाषा में। और चीनी तिब्बती भाषा परिवार में मैंने आपको बताया कि ये भाषाएँ जो हैं वो भारत के उत्तर पूर्व में बोली जाती हैं और सेवन सिस्टर जो क्षेत्र है उत्तर पूर्व का, वहाँ ये भाषा सर्वाधिक बोली जाती है। और अंडमानी भाषा परिवार के बारे में मैंने आपको बताया कि जनसंख्या की दृष्टि से ये सबसे छोटा सब भाषाई परिवार है और इसका जो खो, इसकी खोज हाल में ही हुई है और प्रोफेसर अविता अन्नी ने इस भाषा के बारे में बताया। इसके अंतर्गत अंडमान निकोबार द्वीप समूह की भाषा आती है जिसमें प्रमुख है अंडमानी, ग्रेट अंडमानी, ओंगे, जारवा इत्यादि। तो इस प्रकार आपका भारत का भाषा परिवार समाप्त होता है।
और इसका वर्गीकरण आप लोगों ने देखा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और देखेंगे कि अगले अगले वीडियो में आपको मैं भाषा परिवार तो मैंने आपको बताया, अब देव, देवनागरी लिपि के बारे में अब इसके बाद बताऊँगी। तो इस प्रकार मेरा वीडियो आज का यहीं समाप्त होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, लेते हैं आपसे विदा, धन्यवाद।